हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना यूट्यूब चैनल studymotion में स्वागत है। आज है 21 जून और 21 जून को लेकर मैंने कुछ Current Affairs को इस वीडियो में रखा है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कल के सवाल के। एक सवाल मैंने इस वीडियो के अंत में भी रखा है, जो आप हमें इस आ, उसका आंसर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चलिए बात करते हैं आज कल के सवाल की। कल मैंने पूछा था कि दिल्ली की कोविड प्रतिक्रिया का समर्थन करने के लिए फ्रांस यानी फ्रांस भारत को कितने मिलियन यूरो का ऋण प्रदान करेगा, तो वह है 200 मिलियन यूरो, यानी भारत को 200 मिलियन यूरो ऋण प्रदान करेगा। किस लिए? तो दिल्ली में जो भी कोरोना पॉजिटिव की संख्या बढ़ रही है उसके कारण फ्रांस क्या करेगा, भारत को 200 मिलियन यूरो का ऋण प्रदान करेगा। चलिए आप बात कर लेते हैं 21 जून के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी फिच ने आठ साल में पहली बार किस देश की जीडीपी ग्रोथ निगेटिव रहने का अनुमान लगाया है, तो वह है भारत। कोरोना वायरस के चलते यह जो जीडीपी ग्रोथ है नेगेटिव रह रही है, यह कोरोना महामारी के चलते ही हो रही है और यह भारत की अर्थव्यवस्था थोड़ी गड़बड़ा गई है। इसलिए क्रेडिट रेटिंग एजेंसी फिच, जो कि you America की एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, इन्होंने यह अनुमान लगाया है कि जीडीपी ग्रोथ नेगेटिव रहने का अनुमान भारत के लिए ही लगाया है। चलिए हम बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन के। दूसरा क्वेश्चन यह बोल रहा है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने नीट परीक्षा पास करने वाले सरकारी संस्थानों के छात्रों को 10% आरक्षण देने की घोषणा की है, वो है तमिलनाडु। यानी नीट परीक्षा पास जो करेगा उसको सरकारी संस्था क्या करेगी, 10% आरक्षण देगी, वो राज्य है तमिलनाडु। चलिए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। तीसरा क्वेश्चन यह बोल रहा है कि किस देश की सांसद ने उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में भारतीय क्षेत्र पर दावा करने वाले नक्शे को मंजूरी दे दी, यानी नया जो नक्शा बना है पिथौरागढ़ जिले में भारतीय क्षेत्र पर दावा करने वाले नए नक्शे को मंजूरी दे दी है, वह देश है नेपाल। नेपाल के इस कदम में दोनों देशों को क्या हुआ है, सौहार्दपूर्ण संबंधों पर बहुत बड़ा झटका लगा है। नेपाल के राष्ट्रपति भवन की तरफ से जारी बयान में यह बताया गया है, यानी राष्ट्रपति भंडारी ने बोला है कि इस बिल पर संवैधानिक प्रावधानों के तहत हस्ताक्षर किए गए हैं। इस नक्शे पे क्या किया गया, राष्ट्रीय मान्यता देने के लिए संविधान संशोधन बिल, संविधान संशोधन बिल को नेपाली संसद उच्च सदन ने 18 जून 2020 को सर्वसम्मति से क्या किया, पारित कर दिया, जिसमें सदन में कितने लोग उपस्थित थे, तो संतावन सदस्यों सदस्य लोग उपस्थित थे और इस बिल के पक्ष में वोट दिया गया, इसलिए इस नक्शे को मंजूरी दे दी गई। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के। चौथा क्वेश्चन बोल रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में वाणिज्यिक खनन के लिए कितने कोयले खदानों की नीलामी की प्रक्रिया शुरू की है? तो वो है इकतालीस कोयला खदानों की नीलामी की प्रक्रिया शुरू की है। किसने? वाणिज्यिक खनन के लिए। यानी इसमें यह बताया गया कि प्रधानमंत्री मोदी जी जो हैं, इन्होंने आत्मनिर्भर भारत बनाने की एक दिशा में यह एक बड़ा कदम उठाया है। यानी भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए यह एक कदम उठाया। वाणिज्यिक खनन के लिए कोयला जो होता है ना, खदानों की नीलामी प्रक्रिया की शुरुआत करने के मौके पर प्रधानमंत्री ने यह कहा है कि देश कोरोना वायरस से संक्रमित, संक्रमण से अपनी लड़ाई जीत लेगा, है ना, जीत लेगा और इस संकट को एक अवसर में बदलेगा। यानी और यह महामारी भारत को आत्मनिर्भर बनाएगा और वाणिज्य के खनन के लिए कोयला खदानों की नीलामी देश के अगले पाँच सात साल में लगभग लगभग तैंतीस हजार करोड़ रुपये के पूंजीगत निवेश की उम्मीद भी की है। चलिए हम बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। पांचवा क्वेश्चन बोल रहा है कि अमेरिका के राष्ट्रपति ने किस देश में पंचानवे सौ अमेरिकी सैनिकों को ठिकाने से वापस लेने की योजना की पुष्टि की है? तो वो देश है जर्मनी। इन्होंने पंचानवे सौ अमेरिकी सैनिक को ठिकानों से वापस लेने की योजना की पुष्टि की है। किसने? अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने, है ना। यह अमेरिकी मीडिया ने पिछले हफ्ते रिपोर्ट दी थी कि ट्रंप जर्मनी से लगभग पंचानवे सौ सैनिकों को हटाने चाह, हटाना चाहता और जर्मनी में तैनात सैनिकों की उच्चतम संख्या पच्चीस हजार तय की करना चाहते हैं। ट्रंप के बयान तक अमेरिकी सरकार ने इसको औपचारिक तौर पर पुष्टि नहीं की थी। अब चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। छठा क्वेश्चन यह बोल रहा है कि एशियाई फुटबॉल परिसंघ यानी एशियाई फुटबॉल परिसंघ एएफसी ने 2022 महिला एशिया कप की मेजबानी के अधिकार निम्न में से किस देश को दिए हैं? तो वो भारत। यानी 2022 एशिया फुटबॉल परिसंघ महिला एशिया कप की मेजबानी कौन करेगा जी? वो भारत करेगा। यानी उन्नीस सौ उनासी के बाद पहली बार 2022 में महिला एशिया कप की मेजबानी भारत करेगा। इससे पहले उन्नीस सौ उनासी में ही इसकी मेजबानी की है। भारत ने क्या किया कि 2016 में एएफसी अंडर 16 चैंपियनशिप और 2017 फीफा वर्ल्ड कप 2000 यानी फीफा अंडर सेवनटीन विश्व कप की मेजबानी किया था। इससे पहले 2016 और 17 में भी यह मेजबानी कर चुका है। चलिए हम बात कर लेते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि विश्व एथनिक दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? विश्व एथनिक दिवस 19 जून को मनाया जाता है। यानी विश्व एथनिक दिवस प्रतिवर्ष 19 जून को मनाया जाता है। यह दिवस विश्व भर में अलग अलग क्षेत्रों में विरासत, सभ्यता, मानव जाति, विज्ञान, कला और संस्कृति को सहेजने के लिए जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से यह मनाया जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। आठवां क्वेश्चन बोल रहा है कि जियो प्लेटफॉर्म्स ने पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड यानी पीआईएफ ने 2.32 फीसदी हिस्सेदारी खरीदने के लिए कितने करोड़ रुपए का निवेश करेगा? तो वो करेगा ग्यारह हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपये का, यानी Saudi Arab wealth fund public investment PIF Jio platform में ग्यारह हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपये का निवेश करेगा और इस निवेश के जरिए पीआईएफ को जियो प्लेटफॉर्म कितनी फीसदी हिस्सेदारी मिलेगी? टू पॉइंट थ्री टू फीसदी उसको हिस्सेदारी मिलेगी। और रिलायंस की ओर से जारी बयान के मुताबिक पीआईएफ जियो प्लेटफॉर्म्स की 4.91 करोड़ लाख करोड़ रुपए की इक्विटी वैल्यू पर निवेश करेगी। चलिए बात कर लेते हैं नौवें क्वेश्चन की। नौवां क्वेश्चन बोल रहा है कि ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड ने हाल ही में किस बैटिंग कोच को उनके पद से हटा दिया है? तो वह है ग्रीम हिक। ग्रीम हिक जो है ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख कोच कौन है? जस्टिन लेंगर ने हाल ही में देश के क्रिकेट बोर्ड के खर्चे में कटौती की कवायद के तहत सपोर्ट स्टाफ की संख्या कम करने के का खिलाड़ियों पर कोई बुरा असर नहीं पड़ेगा। और ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड ने हाल ही में batting coach batting coach batting coach Graeme Hick को उनके पद से हटा दिया और कोविड 19 महामारी के चलते वित्तीय संकट को देखते हुए सी एन है ना, क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने जिन 40 लोगों को निकाला उनमें से ग्रीम हिक भी शामिल है। ग्रीम हिक ने, अब बात करें ग्रीम हिक की, तो ग्रीम हिक ने इंग्लैंड के लिए पैंसठ टेस्ट मैच और 120 एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले हैं। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, यानी अंतिम और दसवें क्वेश्चन की। दसवां क्वेश्चन बोल रहा है कि एशियाई विकास बैंक एडीबी है ना, जिसके, जिसका मुख्यालय कहाँ है जी, मनाली है है ना, ने हाल ही में कहा है कि चालू वित्त वर्ष में भारत की अर्थव्यवस्था कितने प्रतिशत संकुचित होने का अनुमान लगाया है, तो वो है चार प्रतिशत। यानी देश की अर्थव्यवस्था पर इससे क्या पड़ेगा, बुरा प्रभाव पड़ा है कोरोना वायरस के चलते। इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि हांगकांग, कोरिया गणराज्य, सिंगापुर, ताइपे जैसे नई औद्योगिक व्यवस्था को छोड़कर विकासशील एशिया ने के चालू वर्ष में 0.4 प्रतिशत दर की ओर से 2021 में 6.6 प्रतिशत दर से वृद्धि करने का अनुमान है। ये तो हो गए 21 जून के कुछ Current Affairs के Current Affairs. अब बात कर लेते हैं आज के सवाल के। आज मैंने सवाल रखा है कि हाल ही में विश्व शरणार्थी दिवस है ना कब मनाया गया, तो ऑप्शन है 20 जून, 21 जून, 19 जून और 18 जून। इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। तब तक के लिए धन्यवाद।